Hello friends, welcome back to my channel. एक बार फिर मैं आप लोगों के सामने हाजिर हूँ एक न्यू मज़ेदार सी सीरीज़ के साथ। आप लोगों को बताती चलूँ कि ये सीरीज़ आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा पसंद आने वाली है, क्योंकि इसकी स्टोरी मिस्टर बैड सीरीज से मिलती जुलती है एंड फाइव टू सिक्स videos में ये सीरीज भी कंप्लीट हो जाएगी। तो बढ़ते हैं अब हमारे सीरीज के फर्स्ट एपिसोड की तरफ। एपिसोड स्टार्ट होता है और हमें सीन दिखाया जाता है एक राजकुमारी का, जिसे हमारी सीरीज का मेन लीड जिलियान जान से मारने के लिए आया था, बिकॉज वो राजकुमारी बहुत जालिम किस्म की है जो लोगों को छोटी छोटी गलतियों पर ही मार देती थी। बाजार से गुजरते हुए जिलियान ने राजकुमारी पर अटैक कर दिया और अपनी तरफ से उसे जान से मारने की पूरी पूरी कोशिश की। यहाँ उधम मच जाता है राजकुमारी को डिफेंड करने के लिए और जिलियान भी अपने साथी के साथ इन सब का मुकाबला तो नहीं कर सकता था, इसलिए वो भी अपनी जान बचाते हुए वहां से निकल गया। दूसरी तरफ हमें मॉडर्न एरा में अपनी फीमेल लीड सुनेंसी का सीन दिखाया गया, जो कि हमें अपना इंट्रोडक्शन करवा रही थी। बताया कि मेरा नाम सुनेंसी है और मेरी जॉब एम्बेलमर की है, यानी कि दफनाने से पहले मुर्दों का मेकअप करना। ज्यादातर लोगों को ये जॉब पसंद नहीं है, शायद ही उन्हें मुर्दों से खौफ आता है, लेकिन मुझे अपनी जॉब से किसी किस्म का कोई इशू नहीं। एक लाश का मेकअप करते हुए उसे उसकी चमकती हुई ब्रेसलेट नजर आई, जिसे हाथ लगाते ही सुनैंजी वहां से गायब हो गई। यहाँ एंशिएंट एरा में जिलियान अभी तक वापस नहीं गया, बिकॉज वो देखना चाहता था कि राजकुमारी मर चुकी है या फिर उसका प्लान फेल हो गया। धीरे धीरे करके वो राजकुमारी के पास जाता है और जब उसकी सांसें चेक करने लगा तो उसे होश आया। फौरन से उठकर पूछने लगी, तुम कौन हो और मैं यहाँ कैसे आई? तुम दोनों ने ऐसे एंशिएंट लोगों की तरह कपड़े क्यों पहन रखे हैं? यहाँ कोई शूटिंग चल रही है क्या? लेकिन मुझे कहीं भी कोई कैमरा तो नजर नहीं आ रहा। बताओ ना, यहाँ कोई शो चल रहा है क्या? असल में ये राजकुमारी नहीं बल्कि सुनेंजी है, जो कि टाइम ट्रेवल करके यहाँ आई। वो तो देखकर खुश हो रही थी कि शायद मैं सच में एंशिएंट एरा आ गई हूँ, मगर जिलियान को उसका ये बदला हुआ बिहेवियर कुछ समझ नहीं आता और दोबारा से उस पर अटैक करने लगा, पर बाय चांस सुनेंजी उसके वार से बच गई। उसकी आई लैशेस देखकर सुनेंजी उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगी, उसे हैंडसम कह देती है और बेचारा जिलियान उसे खुद से दूर कर देता है। कहने लगे, जालिम औरत, आज हम तुम्हें खत्म किए बगैर यहाँ से नहीं जाने वाले। सुनेंजी बोली, प्लीज भाइयों रुक जाओ, क्यों ना हम तीनों बैठकर अपनी इस मिसअंडरस्टैंडिंग को क्लियर करें। शुक्र है मेरा बैग भी मेरे साथ आ गया। फिर अपना परफ्यूम निकाल कर इन दोनों की आंखों में छिड़क देती है और ये देखकर तो उसे काफी ज्यादा मजा आ रहा था कि यहाँ के लोग कितने ज्यादा सिली हैं। और जैसे ही अपना ब्यूटी पाउडर इन पर फेंका तो वोंग बोला कि ये जरूर डेथ पाउडर होगा, मुझे तो यकीन नहीं आता कि ये पाउडर इन्होंने अपने विला में छुपा रखा था। दूसरी तरफ हमें जिलियान के बॉस का सीन दिखाया गया, जो यही सोच सोच कर परेशान हो रहा था कि अभी तक वो दोनों वापस नहीं आए, क्या उन्होंने अपना मिशन कंप्लीट नहीं किया होगा। जू को अपनी तलवार देते हुए कहने लगा कि उन दोनों को जाकर ढूंढो, अगर उन्होंने अपना मिशन कंप्लीट ना किया हुआ तो उन दोनों को जान से मार देना। राजकुमारी का असिस्टेंट यो उसके रूम में अंदर आने के लिए कह रहा था, ये कहकर कि मुझे आपके रूम से आवाजें आ रही है, अंदर सब कुछ ठीक है ना? जिस पर सुनेंजी ने उसे वापस भेज दिया, ये कहकर के हाँ मैं बिल्कुल ठीक हूँ।
इनसे बोली कि तुम दोनों इतने क्यूट लग रहे हो, मैं नहीं चाहती कि तुम दोनों इनके हाथों मारे जाओ। जिलियान ने उसे पूछा कि तुमने हमें क्यों बचाया और इसके बाद हमें सीन दिखाया जाता है कि सुनैनजी ने दोनों को ही चेयर के साथ बांध दिया था। कहने लगी कि तुम दोनों कितने क्यूट लग रहे हो, कितने हैंडसम हो, अगर तुम दोनों मॉडर्न एरा में होते ना तो जरूर एक्टर्स होते। और ये जितना प्रीटी तुम्हारा फेस है, मुझे तो लगा था कि तुम बहुत अच्छे से बात करते होगे, लेकिन गुस्सा हर वक्त तुम्हारे नाक पर चढ़ा रहता है। खैर छोड़ो ये सब बातें, मैंने जो तुम दोनों के ऊपर डेथ पाउडर फेंका है उसका एंटीडोट भी मेरे पास अवेलेबल है। अगर तुम दोनों यहाँ से वापस जाने में मेरी हेल्प करो तो मैं वो तुम दोनों को दे दूंगी। इसके बाद तुम लोग किसको मारते हो, क्या करते हो, इससे मेरा कोई भी लेना देना नहीं होगा। वोंग को भी कहीं ना कहीं उसकी बात मान लेना बेहतर लगा, क्योंकि जान बची तो लाखों पाए। दूसरी तरफ जू भी इन दोनों को ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुंच आया था और इसके बाद हमें अगली सुबह का सीन दिखाया गया। सुनैनजी के खाने के लिए काफी सारी डिशेज रखी गई थी और यो को तो ये लंबा सा खंबे जैसा लड़का बड़ा अजीब लगता है। वो राजकुमारी से पूछने लगा कि ये नया लड़का कौन है, जिस पर वो बोली कि इसका नाम जिलियान है और आज से ये मेरा नया बॉडीगार्ड है। और तुम यहाँ खड़े खड़े मुझे घूर क्या रहे हो, अगर ऐसे ही घूरते रहे तो फिर मैं खाऊंगी कैसे, चलो जाओ शाबाश। यहाँ हमें फ्लैशबैक का सीन दिखाया गया जहाँ सुनैनजी ने इन दोनों को सारी बात बता दी थी कि मैं कोई राजकुमारी नहीं हूँ, बल्कि मॉडर्न एरा से यहाँ टेलीपोर्ट होकर आई हूँ। अगर तुम लोग वापस जाने में मेरी हेल्प करोगे तो वो एंटीडोट लेकर तुम दोनों अपनी जिंदगी बचा सकते हो। वोंग को तो ये भी इस जालिम राजकुमारी की एक ट्रिक लगी, लेकिन वो बोली कि अगर तुम लोगों ने मेरी हेल्प ना की तो मैं अभी के अभी तुम दोनों को खत्म कर सकती हूँ। जिलियान को अपनी जान की तो इतनी परवाह नहीं थी, लेकिन वोंग की जान बचाने के लिए कहने लगा कि तुम जो कहोगी मैं वो करने के लिए तैयार हूँ। इसीलिए तो आज वो बेचारा यहाँ खंबे की तरह खड़ा होकर उसका बॉडीगार्ड बनने के लिए रेडी हो गया। कहने लगा तुमने तो कहा था कि हमें लाश ढूंढने के लिए जाना होगा, अगर तुम्हारा पेट भर गया हो तो चलें फिर। सुनैनसी बोली हाँ हाँ पहले खा तो लेने दो, अगर खाऊंगी नहीं तो फिर काम कैसे करूंगी, लेकिन इससे पहले तुम्हें मेरी तीन शर्तें माननी होंगी। पहली तो ये कि तुम दस फुट की दूरी से मुझसे ज्यादा दूर नहीं जाओगे, दूसरा ये कि तुम लाश ढूंढने में मेरी हेल्प करोगे, और तीसरे के बारे में मैंने अभी कुछ सोचा नहीं, जब सोच लूंगी तो वो भी बता दूंगी। बेचारा जिलियान तो इसकी बातें सुन सुनकर इरिटेट हो रहा था कि पता नहीं ये किस तरह की पागल औरत है। अभी तक तो मैंने यही सुना था कि राजकुमारी जालिम है, लेकिन इतनी बातूनी होगी ये तो मुझे आज पता चला। जू ने अपने बॉस को आकर बताया कि मैं उन दोनों से नहीं मिल पाया, लेकिन मुझे इस बात का शक है कि वो दोनों वहीं कहीं छुपे होंगे, पर आप फिक्र नहीं करें, वो जैसे ही मुझे दिखेंगे मैं दोनों को ही वही खत्म कर दूंगा। यहाँ जिलियान सुनैनसी को लेकर कहीं लाश ढूंढने के लिए जा रहा था और वो तो चलते चलते वहाँ की चीजों की तारीफें करती रही, जिस पर जिलियान बोला कि तुम यहाँ लाश ढूंढने के लिए आई हो या फिर मजे लूटने। खैर सुनैनसी के ये क्यूट क्यूट से एक्शंस देखकर तो जिलियान भी उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगा। समझ तो उसे खुद भी नहीं आती कि आखिर ये मेरे साथ क्यों हो रहा है, कहीं ये उस डेथ पॉइजन का असर तो नहीं। ये राजकुमारी तो बहुत ज्यादा चालाक है, मुझे जल्द से जल्द इसके चुंगल से निकलना पड़ेगा। अब इस बेचारे को क्या पता के बाद में इसे सुनैनसी से इतनी ज्यादा अफेक्शन हो जाएगी कि उसे अपने एरा में वापस जाने भी नहीं देगा।
इसके बाद अगली सुबह का सीन दिखाया गया जहां वोंग सुनेंसी का सारा मेकअप सामान निकालकर एंटीडोट ढूंढने की कोशिश करता है और जिलियान को बताया कि तुम दरवाजे पर खड़े रहकर देखते रहना, अगर कोई आए तो मुझे पहले से ही खबरदार कर देना। इसके बाद वोंग मेकअप के एक एक प्रोडक्ट को चेक करने लगा और जिलियान दरवाजे के पास जाकर खड़ा हो जाता है। तभी वो अपने बॉस के बारे में सोचने लगा जिसने इससे कहा था कि अगर तुम राजकुमारी को खत्म कर दोगे तो तुम जो चाहोगे मैं वो तुम्हें दे दूंगा। यानी कि राजकुमारी को खत्म करने के पीछे जिलियान का कोई बड़ा मकसद है। और इसी के साथ हमारा फर्स्ट एपिसोड खत्म हुआ। गाइज अगर आप लोगों को ये सीरीज पसंद आई तो इसका सेकंड एपिसोड मेरे दूसरे चैनल पर अवेलेबल है, आप लोग वहां से जाकर देख सकते हैं। एक बार फिर से आप लोगों को याद दिलाती चलूं कि उस चैनल पर वीडियो को कंप्लीट देखना और सब्सक्राइब करना ना भूलें। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के सेकंड एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि वोंग सुनेंसिंग के मेकअप प्रोडक्ट को चेक कर रहा था, उसे टेस्ट करके आखिर उसे एंटीडोट ही तो चाहिए था, लेकिन उनका टेस्ट बहुत बुरा होता है और क्यों ना होता, ये कोई एंटीडोट्स थोड़ी ना थे। दूसरी तरफ सुनेंसी यो के साथ बातें करते हुए अपने रूम में वापस आ रही थी और जिलियान ने वोंग को फौरन से ये चीजें समेटने के लिए कहा। कुछ ना कुछ अंदाजा तो सुनेंसी को भी था कि इन दोनों को रूम में अकेला छोड़ा है, जरूर कुछ गड़बड़ कर दी होगी। जैसे ही वो रूम में इंटर होती है, ये दोनों ऐसा दिखा रहे थे जैसे हमने कुछ भी नहीं किया और वो अपने सामान को देखते ही जान गई कि इन्होंने मेरा सामान छेड़ा था। लेकिन वोंग बोला कि हमने तो कुछ भी नहीं किया और सुनेंसी उसके लिप्स देखकर उस पर हंसने लगी। दोबारा से इन दोनों को धमकाने लगी कि तुम दोनों एंटीडोट तब तक नहीं ले सकते जब तक मैं ना चाहूँ, इसलिए ज्यादा होशियारी दिखाने की जरूरत नहीं। जिलियान उसकी तरफ बढ़ने लगा और इधर सुनेंसी सोचती है कि कहीं इसे पता तो नहीं चल गया कि मेरे पास कोई एंटीडोट नहीं, मैं सिर्फ ड्रामा रचा रही थी। वो ये सब सोच ही रही थी कि जिलियान उसे मारकर बेहोश कर देता है और इसके अगले ही सीन में हमें उसे चेयर के साथ बंधे हुए दिखाया गया। जैसे ही वो अपने सेंसेस में आई चिल्लाते हुए कहने लगी कि ये मैं कहाँ हूँ, जिस पर जिलियान बोला कि राजकुमारी जी तुम अपने सीक्रेट रूम में हो, क्या तुम्हें इतना भी नहीं पता? इससे एक बात तो क्लियर हो गई कि तुम राजकुमारी नहीं हो, वो एंटीडोट मुझे दे दो वरना मैं तुम्हें जान से मार दूंगा। सुनेंसी जानती थी कि जब ये मुझे बेहोशी की हालत में नहीं मार सका तो अब क्या मारेगा। कहने लगी मैंने तो पहले ही बोला कि मैं राजकुमारी नहीं हूँ और अगर तुम मुझे मार दोगे तो मत भूलो कि मेरे साथ साथ तुम और वोंग दोनों ही मारे जाओगे, इससे तो बेहतर है कि हम दोनों बैठकर बात करें। जिलियान बोला कि तुमने जैसे कहा था मैंने वैसे किया, तो चाहे मुझे एंटीडोट मत दो लेकिन प्लीज वोंग की जान को खतरे में मत डालो। इसी बात से सुनेंजी को अंदाजा हुआ कि वोंग उसके लिए कितना ज्यादा स्पेशल है। दूसरी तरफ जू सिर्फ इतना ही पता लगा सका कि वोंग और जिलियान दोनों पकड़े गए। इधर सुनेंसी ने बताया कि आज हम पक्का लाश को ढूंढ लेंगे, फिर मैं यहाँ से चली जाऊंगी और तुम दोनों आजाद हो जाओगे। नेक्स्ट सीन में हमें इन दोनों को एक लाश के पास दिखाया गया जहां सुनेंसी ने वापस जाने का प्रोसीजर स्टार्ट कर दिया।
काफ़ी ट्राई की तरह तरह के तरीके आजमा कर गॉड से विश की कि प्लीज़ मुझे यहाँ से वापस भेज दें। लेकिन बेचारी की इतनी कोशिश करने के बाद भी कुछ नहीं बदला और वो वही के वही रहती है। जिलियान तो उसे ऐसे देख रहा था जैसे कहना चाह रहा हो कि अब ये एक्टिंग बंद कर दो, क्योंकि इस तरह के मुआवजे सिर्फ़ कहानियों में ही हो सकते हैं। और इतना तो कह ही देता है कि अब अगर तुम्हारा हो गया हो तो चलो मेरे साथ मैं तुम्हें कुछ खिला देता हूँ। वो भी बेचारी मुँह लटका कर इसके साथ चलने लगी और रस्ते में इन दोनों पर हमला होता है जो कि कोई और नहीं बल्कि जू ही था। जिलियान सुनंजी को पीछे भेजकर जू से खुद को डिफेंड करने लगा और साथ ही साथ उसे बता रहा था कि फाइटिंग करना बंद करो, एक बार मेरी बात तो सुन लो। जू उसकी कोई भी बात नहीं सुनना चाह रहा था बिकॉज़ उसे यही लगा कि शायद इन दोनों का कोई रिलेशनशिप है। इसलिए जिलियान को भी सुनंजी को लेकर वहाँ से भागना पड़ा। नेक्स्ट सीन में हम इन दोनों को एक ढाबे पर देखते हैं जहाँ जिलियान सुनंजी को घूर रहा था और वो बोली कि अगर तुम मुझे ऐसे ही देखते रहे तो फिर मैं खाऊँगी कैसे? एंड जिलियान कहने लगा कि तुमने अपना पाँव चेयर पर क्यों रख दिया है, जिस पर सुनंजी बोली कि ये कहकर तो तुमने मुझे अपने एक्स की याद दिला दी। तुम्हें पता है क्या, पहले जब हम साथ होते थे और मैं चेयर पर पाँव रखकर खाती थी तो उसे मैं क्यूट लगती थी, लेकिन वक्त के साथ साथ पता नहीं उसे क्या हो गया। उसे मेरी हर आदत ही बुरी लगने लगी। इंसान भी कितने अजीब होते हैं ना, पहले जिसे प्यार करते हैं बाद में उसे ही नफरत हो जाती है। बेचारे जिलियान को तो ये भी नहीं पता था कि एक्स क्या होता है। पूछने पर सुनैंजी ने बताया कि एक्स वो होता है जिसे हम मारकर हमेशा के लिए अपने दिल में दफना देते हैं। वो सोचने लगा कि ये तो वाकई ही खतरनाक लगती है, पता नहीं कितने लोगों को मारकर दफना चुकी होगी। सुनैंजी ने उसे बताया कि मैं एम्बेलमर की जॉब किया करती थी, जिसके बारे में तुम शायद नहीं जानते, लेकिन ये कोई इजी काम नहीं था। और यहाँ आना भी एक एक्सीडेंट था, मुझे तो खुद भी नहीं पता चला कि उस ब्रेसलेट को टच करने के बाद मैं यहाँ कैसे पहुँच गई। जिलियान को उसकी बातों पर तो यकीन नहीं था, लेकिन वो सोचने लगा कि ये वो राजकुमारी तो नहीं है जिसके बारे में मैंने इतना बुरा सुना था। पता नहीं क्यों ये मुझे इतनी इनोसेंट क्यों लगती है, या फिर ये शायद इसका कोई दूसरा रूप है। जबकि सुनैंजी तो ड्रिंक करने के बाद पूरी तरह से टुन हो चुकी थी और जिलियान को उसको उठाकर ही घर ले जाना पड़ा। फिर रास्ते में जाते हुए वो ऑल फॉल बक रही थी कि देखो मैं ड्रंक ज़रूर हूँ, लेकिन खबरदार अगर मेरा फ़ायदा उठाने की कोशिश की तो। जिलियान बोला, तुमने फिर से नॉनसेंस बोलना शुरू कर दिया, तुमसे खामोशी से नहीं चला जाता क्या? एक तो कितनी बारी हो तुम। सुनैंजी तो उसे लड़ने ही लग गई कि मुझे अगली कह दो, गंजी कह दो, लेकिन खबरदार अगर तुमने मुझे मोटी कहा तो। उसकी क्यूटनेस फिर से जिलियान को अपनी तरफ़ अट्रैक्ट करने लगी और उसे समझ नहीं आती कि आखिर ये किस तरह की लड़की है और मैं इसकी तरफ़ इतना अट्रैक्ट क्यों हो रहा हूँ। नेक्स्ट सीन में सुनंजी जू से टकरा जाती है और वही वॉमिटिंग कर दी, जिससे उसका थोड़ा सा नशा तो उतर गया। वो भी राजकुमारी को मारकर खत्म करने ही वाला था कि जिलियान उसे बचाकर खुद आगे आ जाता है और तलवार सुनंजी को लगने के बजाय जिलियान को लग गई। सुनंजी हेल्प के लिए शोर मचा देती है और जिलियान ने जू को वार्न कर दिया कि सब आती ही होंगे, तुम यहाँ से भागकर अपनी जान बचा लो, वरना तो पकड़े जाओगे। उसके जाने के बाद सुनेंजी जिलियान को लेकर घर आती है और यो को जल्दी से गर्म पानी और टॉवल लाने के लिए कहा। उसे जिलियान की काफी फिक्र हो रही थी, समझ नहीं आती कि इसे होश में कैसे लाऊं। एट लास्ट उसे आइडिया आता है कि क्यों ना इसको माउथ के थ्रू ऑक्सीजन दी जाए। उसके काफी कोशिश करने के बाद जिलियान को होश आया और साथ ही वो पूछने लगा कि ये तुम क्या कर रही थी, बिकॉज वो माउथ टू माउथ ऑक्सीजन के बारे में नहीं जानता था। दूसरी तरफ जू ने बॉस को आकर बताया कि राजकुमारी अभी तक जिंदा है और जिलियान ने हमें धोखा दे दिया, लेकिन मैं वोंग के बारे में अभी तक कुछ पता नहीं लगा सका। ये बॉस के लिए भी काफी शौक की बात थी क्योंकि जिलियान उसका बहुत ही वफादार सिपाही था। यहाँ योग्य आने से पहले पहले सुनंजी ने उसका जख्म टाइटली बांध दिया था और वो आकर कहने लगा कि राजकुमारी जी अगर आपको जख्म पर पट्टी लगानी नहीं आती तो कम से कम मेरे आने का वेट कर लेती ना। वो बोली हाँ हाँ मेरे बाप तुम ही कर लो, वैसे भी तुम्हारे हाथ रुकने तो है नहीं। जिलियान भी उनकी बातें सुनकर मुस्कुरा देता है और यो पूछने लगा कि इतने पेन में भी आप मुस्कुरा रहे हैं, चलो जल्दी बताओ ये चोट आपको कैसे लगी। वो बोला एक बिल्ली को बचा रहा था लेकिन बड़ी एहसान फरामोश निकली, उल्टा मेरा ही फायदा उठा रही थी। जबकि सुनंजी को पता था कि जिलियान उसे ही बिल्ली कह रहा है। कहने लगी अब चुप हो जाओ वरना वही बिल्ली तुम्हें नोच लेगी। यो इन दोनों की बातों को सुनते हुए कहने लगा कि बिल्ली और कुत्ते की लड़ाई तो कितने मजे की होगी, अगली बार हुई तो मुझे भी जरूर बताना। जिस पर वो दोनों एक साथ ही शट अप कहकर इसे चुप करवा देते हैं। नेक्स्ट सीन में सुनंजी जिलियान का वेस्ट ब्लड देखती है और उसे एक आइडिया आया कि क्यों ना इसी के जरिए मैं वोंग से पता लगा लूं कि आखिर वो लोग राजकुमारी को क्यों मारना चाहते हैं। फिर वो ऐसा ही करती है, वोंग के पास जाकर उसे ये खून दिखाते हुए कहने लगी कि अगर मैं जिलियान के साथ इतना बुरा कर सकती हूँ तो तुम सोचो तुम्हारे साथ कितना बुरा करूंगी। खून देखकर तो वोंग भी गुस्से में आ गया, कहने लगा अभी के अभी मेरे हाथ खोलो, तुमने मेरे भाई के साथ क्या कर दिया है, मैं तुम्हें नहीं छोड़ूंगा। सुनंजी बोली कि अभी तक तो तुम्हारा बचपन का दोस्त जिंदा है, लेकिन अगर तुमने मुझे नहीं बताया कि तुम लोग मुझे क्यों मारना चाहते हो तो मैं उसे जरूर मार दूंगी। उसकी बात मानकर वोंग ने उसे बता दिया कि तुम बेगुनाह लोगों को मार देती थी, इसलिए बहुत से लोग तुम्हें मारकर उन्हें इंसाफ दिलाना चाहते थे और हमें भी यही मिशन दिया गया। वहां से बाहर आने के बाद सुनंजी को लगा कि शायद वाकई मेरी जान को खतरा है और यो को बताया कि मेरे लिए और बॉडीगार्ड्स का अरेंज करो, क्योंकि जिलियान तो खुद जख्मी है तो वो मुझे कैसे प्रोटेक्ट करेगा। यहाँ यो ने उस पर एक और बम गिरा दिया कि कल बैंगबी विला विजिट करने के लिए आ रहा है और बेचारी सुनंजी तो उसे जानती तक नहीं थी तो उसके सामने एक्ट कैसे करेगी। नेक्स्ट सीन में सुनंजी जिलियान के पास आती है जो कि अब काफी बेटर लग रहा था और वो इसे कहने लगा कि तुमने जैसे जैसे कहा था मैंने वो सब कुछ किया, अब तुम वो एंटीडोट वोंग को दे दो। लेकिन ये बोली कि तुम्हें मेरी खातिर चोट लगी तो क्या हुआ, अगर तुम्हारे लोग मुझ पर हमला ना करते तो तुम्हें भी मुझे ना बचाना पड़ता ना। वैसे कितनी अजीब बात है ना, कल तक तुम मुझे मारना चाहते थे और आज तुमने मेरी जान बचाई। खैर एक बात तो बताओ। उसके पास जाकर कान में पूछने लगी कि तुम मुझे क्यों मारना चाहते थे, जिस पर जिलियान बोला कि मैं तुम्हें जितना सिंपल नजर आता हूँ उस पर मत जाओ, तुम्हें खत्म करने में मुझे एक सेकंड भी नहीं लगेगा, इसलिए मुझे आजमाना बंद करो और वोंग को वो एंटीडोट दे दो। सुनैन्सी बोली कि ये भी तो हो सकता है कि तुम वाकई ही इनोसेंट हो और जिसे तुम अपने लिए इतना स्पेशल समझते हो वो तुम्हें धोखा दे रहा हो। अगर वोंग तुम्हारे बचपन का दोस्त है और तुम्हें ऐसा लगता है कि तुम वाकई ही उससे ज्यादा बेटर जानते हो तो चलो फिर आज उसका एक टेस्ट लेते हैं।
इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के थर्ड एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया जाता है कि सुनैन्सी जिलियान को लेकर वोंग के पास आती है, जैसा कि उसने कहा था कि क्यों ना उसका एक टेस्ट लिया जाए। उसे यहाँ देखने के बाद जिलियान बोला कि तुम झूठी हो, मेरा भाई मुझे छोड़कर नहीं गया, और उसे भी समझा दिया कि इसकी किसी भी बात का यकीन मत करना। वोंग भी जिलियान को लेकर परेशान हो रहा था, लेकिन उसे जिंदा सलामत देखने के बाद वो भी रिलैक्स हो जाता है। सुनैन्सी से बोला कि अब अगर तुम्हारे फजूल ट्रिक्स खत्म हो गए हो तो हमें वो एंटीडोट देकर यहाँ से जाने दो। लेकिन ऐसे कैसे? सुनैन्सी इन दोनों को ऐसे जाने देने वाली कहाँ थी? आखिर इन दोनों को अपने पास रोककर ही तो वो अपनी जान बचा सकती है। कहने लगी कि एंटीडोट तो मैं तुम दोनों को दे दूं, मगर अफसोस की बात यह है कि मेरे पास सिर्फ एक ही है जो तुम दोनों में से किसी एक की जान ही बचा सकता है। अब तुम दोनों आपस में खुद ही डिसाइड कर लो कि कौन बचना चाहता है और किसको मरना है। वैसे ये कोई एंटीडोट तो नहीं था, एक परफ्यूम ही थी, लेकिन वोंग उसके हाथ से लेकर जिलियान को देते हुए कहने लगा कि इसे तुम रख लो, तुमने सारी जिंदगी मेरी खातिर बहुत कुछ किया। और जिलियान बोला कि नहीं, चाहे मैं मर जाऊं लेकिन मैं तुम्हें कुछ भी होने नहीं दूंगा। उन दोनों के बीच ये भाइयों वाला प्यार देखकर सुनैन्सी उन पर हंसती रही, ये सोचकर कि एंशिएंट लोग कितने ज्यादा बेवकूफ होते हैं। वही उसे यो की आवाज आई जो कि कह रहा था कि राजकुमारी क्रोन प्रिंस आपसे मिलने के लिए आया है। यहाँ जिलियान ने किसी भी तरह करके वोंग को वो एंटीडोट पकड़ा दी, ये कह कर के मैं अपने लिए दूसरा ढूंढ लूंगा, तुम फिक्र नहीं करो। नेक्स्ट सीन में हमें सुनैन्सी को क्रोन प्रिंस से मिलते हुए दिखाया गया, जो कि उसे अंकल कह रहा था और उसे खुद भी समझ नहीं आती कि आखिर ये मुझे अंकल क्यों कह रहा है। पर यो के इशारा करने पर सिचुएशन को संभालने लगी। कहती है कि रिसेंट हमले की वजह से मुझे बहुत कुछ झेलना पड़ा, इसलिए मैं भूल गई थी कि मेरा कोई नेफ्यू भी है। दूसरी तरफ वोंग ने जिलियान के लिए एक लेटर छोड़ दिया जिसमें उसने लिखा था कि मैं सबसे पहले मास्टर के पास जाकर उन्हें बात क्लियर कर दूंगा, तुम तब तक मेरा वेट करना। क्राउन प्रिंस उसे बता रहा था कि बेमगी आपके विला को विजिट करने के लिए आने वाला है, जो कि हमारा मेहमान होगा, और मैं चाहता हूँ कि आप उसकी अच्छे से खातिरदारी करें। सुनैन्सी बोली आप फिक्र नहीं करें, वो सब कुछ मुझ पर छोड़ दे। लेकिन जिस तरह से वो बातें कर रही थी, थोड़ी थोड़ी सटकी हुई तो इसको भी लगी। फिर जाते हुए यो ने उन्हें समझा दिया कि राजकुमारी अटैक के बाद ठीक ठाक से दिखाई तो दे रही है, मगर उनका ब्रेन अभी तक रिकवर नहीं हुआ। ये बातें जिलियान भी सुन लेता है, लेकिन उसे सुनैन्सी का यकीन कब आएगा ये तो हम आगे ही जान पाएंगे। नेक्स्ट सीन में सुनैन्सी जिलियान को वोंग का लेटर दिखाते हुए कहने लगी कि ये देखो, वो तुम्हारे लिए लेटर छोड़कर चला गया और साथ ही साथ वो एंटीडोट भी ले गया, मैंने कहा था ना वो तुम्हें धोखा दे रहा है। जिस पर ये बोला कि वो मुझे छोड़कर नहीं गया बल्कि किसी जरूरी काम से गया है और तुम्हें हम दोनों की ज्यादा फिक्र करने की जरूरत नहीं। दिल ही दिल में सुनैन्सी कहने लगी कि वोंग तुम फिक्र नहीं करो, तुम्हारे भाई को कुछ भी नहीं होगा। और उसे टोंट मारते हुए कहने लगी कि क्या वो और लोगों को लेकर आने वाला है मुझे मारने के लिए। जिलियान ने बताया कि अगर हमें तुम्हें मारना ही होता तो इसके लिए मैं अकेला ही काफी होता। खैर सुनैन्सी उसके साथ इस बात पर आर्ग्यू नहीं करना चाहती थी, इसलिए उसे अपने साथ शॉपिंग पर जाने के लिए कहा। इसके बाद दोनों जाते हैं शॉपिंग पर, जहां सुनैन्सी को ऑनलाइन शॉपिंग की काफी याद आ रही थी, लेकिन यहाँ तो उसे इन्हीं चीजों से काम चलाना पड़ेगा।
जिलियान का ये उतरा हुआ चेहरा देखकर उसे समझाने लगी कि तुम अभी भी वोंग के बारे में परेशान हो, फिक्र नहीं करो, वो जहाँ भी होगा ठीक होगा। जिस पर जिलियान बोला कि उसका तो मुझे पता नहीं, लेकिन अपना बंदोबस्त जरूर कर लो, क्योंकि मैं तुम जैसी झूठी के साथ नहीं रह सकता जो अपने प्रोमिसेस भी ना निभा सके। शायद वो एंटीडोट की ही बात कर रहा था। सुनैन्सी बोली कि हाँ मैं मानती हूँ कि मेरे पास वो एक ही था, लेकिन इसका मतलब ये नहीं कि मैं और नहीं बना सकती। लेकिन तुम्हें मजे की बात बताऊं, उस एंटीडोट से तुम सिर्फ एक ही हफ्ता जिंदा रह सकते थे और अगर तुम मेरे पास रहो तो मैं हर हफ्ते भी तुम्हें वो एंटीडोट बनाकर दे सकती हूँ। जिलियान उस पर अपना रोब जमाते हुए डांटने लगा कि मैं यहाँ तुम्हारा बॉडीगार्ड बनने नहीं आया था, बल्कि तुम्हें मारने आया था, तुम भूल क्यों जाती हो। पर अब जब एक बार वो सुनैन्जी के चुंगल में आ गया है तो बचकर कहाँ जाएगा। उसे साफ साफ लफ्जों में कह देती है कि मैं सबके सामने तुम्हें अपना बॉडीगार्ड अनाउंस कर दूंगी और मत भूलो कि तुमने मुझे प्रोटेक्ट करने का वादा किया था। उसके ये सिली एक्ट्स देखकर बेचारा जिलियान सोचने लगा कि पता नहीं किस मनहूस घड़ी में मैंने तुमसे वादा कर लिया था। खैर फिर उसका सामान उठाकर उसके पीछे जाने लगा और अगले ही सीन में हमें दिखाया गया कि जिस बेमजी नाम के प्रिंस का वेट किया जा रहा था वो विला में पहुंच आया। विला में भी उसके लिए सारी तैयारियां हो चुकी थी। सुनैन्जी ने अपने सैनिकों को उसे यहाँ तक लाने के लिए कहा। बेमकी राजकुमारी से मिलने के बाद जिस तरह से उसकी तारीफें कर रहा था, ये देखकर तो जिलियान सोचने लगा कि कितना झूठा है ये, इसमें से तो एक भी क्वालिटी राजकुमारी में नहीं है। लेकिन खैर वो चुपचाप खड़े इन दोनों की बातें सुनता ही रहा। बेमकी राजकुमारी को पोएम सुनाने लगा, उन्हें ये कहकर कि मेरे बात आप सुनाएंगी, और उसका पोएम तो इतना ज्यादा फनी था कि यो और सुनैन्जी तो अपनी हंसी पर कंट्रोल ही नहीं कर सके। जिलियान को भी वो किस कदर पागल लग रही थी कि पता नहीं ये राजकुमारी है या फिर किसी पागल खाने से उठ कर आई है। खैर इसके बाद सुनैन्जी की टर्न थी पोएम सुनाने की, जो कि बड़े अजीब अजीब से पोएम सुनाती है, खुद को पोएम्स का मास्टर कहकर। उसके ये पोएम सुनकर तो बेमकी को भी बड़ा ऑकवर्ड लगा और यो भी सोच रहा था कि पता नहीं राजकुमारी को क्या हो गया है, वो इस तरह बिहेव क्यों कर रही है। जबकि जिलियान के लिए उसके ये वियर्ड एक्ट्स कोई नई बात नहीं थी, क्योंकि जब से वो पागल लड़की एंशिएंट एरा आई है बेचारा वो ही तो इसे संभालता रहा। ना चाहते हुए भी बेमकी को उसकी तारीफ करनी पड़ी, आखिर वो राजकुमारी जो ठहरी। और वो दिल ही दिल में सोच रही थी कि एंशिएंट लोगों को बेवकूफ बनाना कितना आसान होता है। नेक्स्ट सीन में जिलियान उसे कहता है कि तुम्हें क्या लगा कि तुम वाकई ही पोएम्स में एक्सपर्ट हो, पता नहीं उस बेवकूफ ने भी तुम्हारी तारीफ कैसे कर दी। जिस पर सुनैन्जी बोली कि कहीं मेरा टैलेंट देखकर तुम्हें मुझसे प्यार तो नहीं हो रहा। और बेचारा जिलियान भी उसे कैसे समझाए कि उसके पोएम्स किस कदर बुरे थे। और तो और उसकी मेड्स भी उसके पोएम्स की तारीफें करने लगी, बताती है कि आप किसी अच्छे से पोएम एक्सपर्ट को ढूंढकर उससे शादी क्यों नहीं कर लेती। इस पर जिलियान फौरन से बोला कि जरा संभल के, ये ना हो कि कुछ ही दिनों में विधवा हो जाओ। अब जो हालात राजकुमारी जी ने अपने बनाए हुए हैं उसे तो झेलते झेलते सच में ही उसका लाइफ पार्टनर कुछ ही दिनों में मर जाएगा। खैर सुनैन्जी उसे कहने लगी कि तुम ज्यादा दिमाग मत लड़ाओ, लाइफ पार्टनर के साथ कैसे डील करना है वो मैं खुद ही देख लूंगी। जिलियान भी सोच रहा था कि काश मैं तुम्हारी वो तीन शर्तें ना मानता तो आज मैं भी तुम्हारे साथ यहाँ फंसा हुआ ना होता। इसके बाद इवनिंग का सीन दिखाया गया जहाँ सुनैन्जी ने बेमगी के लिए डांस परफॉर्मेंस रखवाई थी और पता नहीं क्यों वो इस डांस को देखकर पागलों की तरह हंसती रही।
बेमकी को भी उसके पोएम से ये डांस ही ज़्यादा अच्छा लगा। इसके बाद जिलियान अपनी मार्शल आर्ट स्किल्स दिखाता है, क्योंकि वो जानता था कि एंशियंट लोग किस चीज़ में ज़्यादा इंटरेस्ट लेते हैं, पर यह बात हमारी सुनन सिंह को पता नहीं थी। इम्प्रेस तो वो बेमकी को करना चाह रहा था, लेकिन उसे देख देख कर हमारी सुनंसी इंप्रेस हो जाती है। वैसे इंप्रेस तो वो पहले से ही हो चुकी थी। जिलियान की तारीफें करने लगी कि तुम स्वॉर्ड का यूज़ करते हुए बहुत हैंडसम लग रहे थे, जिस पर वो बोला कि राजकुमारी जी आप ड्रंक हो चुकी हैं। ड्रंक तो वो वाकई ही हो चुकी थी, लेकिन इस बात को नहीं मानती। इसके बाद वो बेमकी को और ड्रिंक करने के लिए फोर्स करती है, बिल्कुल ऐसी ही जैसे वो उसका बचपन का दोस्त हो। लेकिन वो तो इतना ज़्यादा ड्रंक हो चुका था कि कुछ ही देर में टून हो गया। अब उसके पास एक ही ऑप्शन बचा था कि जिलियान को अपने साथ ड्रिंक करने के लिए फोर्स करे। वो भी इसे समझाता है कि आप काफ़ी ड्रंक हो चुकी है, आपको ड्रिंक नहीं करनी चाहिए। लेकिन सुनन सिंह ने कभी उसकी मानी ही कब थी। और तो और उसे अपने साथ डांस करने के लिए भी फोर्स करने लगी। उसे ये कह करके मैं बिल्कुल भी ड्रंक नहीं हूँ, ये देखो मैं तुम्हारे साथ डांस भी कर सकती हूँ। जिलियान पूरी पूरी कोशिश करता है उसे ना टच करने की, लेकिन एक बार फिर से उसकी तरफ़ अट्रैक्ट होने लगा और वो इतना ज़्यादा ड्रंक थी कि जिलियान को ही उसे संभालना पड़ा। इससे पहले कि वो कुछ और अजीब सी हरकतें करना स्टार्ट कर दे, उसे उठाकर उसके रूम में ले जाने लगा और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. Episode की तरफ़ बढ़ने से पहले गाइस मैं आप लोगों से सॉरी करना चाहती थी वीडियो को लेट करने के लिए, लेकिन दोस्तों इसमें मेरी कोई भी गलती नहीं क्योंकि इसके एपिसोड्स देर से रिलीज़ हो रहे हैं और जैसे ही रिलीज़ होते जाएँगे मैं आप लोगों के लिए फ़ौरन से ले आऊँगी। और जैसा कि मैंने कहा था कि मैं इस चैनल पर out with a bang drama को अपलोड करने वाली हूँ तो वो भी जल्दी ही आप लोगों को मिल जाएगा। तो बढ़ते हैं इस सीरीज के फोर्थ एपिसोड की तरफ, जहाँ हमें जिलियान को दिखाया गया जो सुनंजी को उसके रूम में लेकर जा रहा था। ड्रंक होने के बावजूद भी सुनंजी उससे कहती रही कि तुम्हें क्या लगता है मैं ड्रंक हूँ? मैं बिल्कुल भी ड्रंक नहीं, मुझे सच सच बताओ वो स्वॉर्ड डांस तुमने मुझे इम्प्रेस करने के लिए किया था ना? जिलियान इस बेवकूफ लड़की की बातों पर बिल्कुल भी ध्यान नहीं देता और उसे बताता है कि राजकुमारी तुम ड्रंक हो, अपने रूम में जाकर आराम करो। वो बोली मेरा नाम राजकुमारी नहीं बल्कि सुनंजी है, मुझे मेरे नाम से बुलाओ। इसके बाद वो जिलियान को किस कर देती है और मजे मजे से हंसते हुए अपने रूम में चली गई। तो इधर जिलियान उसकी दिन ब दिन बढ़ती हुई इन अजीब हरकतों से तंग आ चुका था। दूसरी तरफ हमें वोंग को दिखाया गया जो अपने मास्टर के पास जाकर उन्हें क्लियर कर देता है कि मैंने और जिलियान ने आपको बिल्कुल भी धोखा नहीं दिया, बल्कि हमें हमारा मिशन याद है और हम उसी पर ही काम कर रहे हैं, बल्कि जल्दी ही आपको राजकुमारी की मौत की खबर मिल जाएगी। मास्टर ने बताया कि राजकुमारी की मौत के बदले मैं तुम्हें बहुत बड़ा रिवॉर्ड दूंगा, लेकिन वोंग ने वो रिवॉर्ड लेने से मना कर दिया। कहने लगा कि मैं आपका एक वफादार सिपाही हूँ और राजकुमारी की मौत के बदले मुझे कुछ भी नहीं चाहिए। ये कहकर वोंग वहां से चला गया और मास्टर बोला कि अगर ये उसके मौत के बदले में कुछ नहीं मांग रहा तो इस पर भरोसा करना भी कोई अकलमंदी की बात नहीं। जू को इस पर नजर रखने के लिए इसके पीछे भेज दिया और बताया कि अगर तुम्हें लगे कि ये दोनों हमें धोखा दे रहे हैं तो वही इन दोनों को खत्म कर देना। इधर जिलियान खुद को समझा रहा था कि तुम यहाँ राजकुमारी को मारने के लिए आए हो, उसकी तरफ अट्रैक्ट होने नहीं, पर वो बेचारा कर भी क्या सकता था क्योंकि सुनैन्सी की मेमोरीज उसके दिलो दिमाग पर छा गई थी।
नेक्स्ट सीन में सुनंजी को दिखाया गया जो आधी रात को उठ जाती है और खुद से पूछने लगी कि क्या मैं यहाँ अपने आप आई और जिलियान किधर है, वो मुझे अकेले छोड़कर कैसे जा सकता है। वो जिलियान को आवाजें लगा लगा कर उसे अपने पास बुलाती है, कहने लगी कि मुझे प्यास लगी है, मेरे लिए पानी लेकर आओ। तभी हमें जू को दिखाया गया जो उन दोनों को ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुँच आया और जैसे ही सुनंजी दरवाजा खोलती है उसे सामने खड़ा दिखाई दिया। अगर वो हेल्प के लिए ना चिल्लाती तो शायद जू उसे यहाँ खत्म कर देता, पर सिपाहियों के आने की वजह से उसे भागना पड़ा। यो भी राजकुमारी के पास पहुंच आया और कहने लगा कि वाह क्या दहशत है आपकी, दुश्मन भी आपको देखकर डर के मारे भाग गया। सुनैजी उसकी बातों को इग्नोर करके जिलियान को ढूंढने के लिए दौड़ती है, जबकि यो उसे जाने के लिए मना कर रहा था कि अभी भी खतरा आपके सर से टला नहीं। जिलियान को भी उसकी आवाजें सुनाई दे रही थी, पर वो सोचने लगा कि ये जरूर मेरा वहम होगा क्योंकि वो तो ड्रंक होकर अपने बेड पर पड़ी होगी। दरवाजा बंद करने ही वाला था कि तभी सुनैजी आई और आते ही साथ उससे चिमट गई। जिलियान उससे पूछता है कि तुम इस वक्त यहाँ क्यों आ गई हो, जिस पर सुनैजी डोर क्लोज करते हुए कहने लगी कि तुम मुझे अकेला छोड़कर कैसे आ गए थे, तुम्हें पता है मुझ पर किसी ने अटैक किया। जिलियान बोला कि मारना तो मैं भी तुम्हें चाहता हूँ, खैर वो जू के अलावा और कौन हो सकता है। सुनैजी उसकी बॉडी की तरफ अट्रैक्ट होने लगी और वो फौरन से चेंज करके आया, कहने लगा अब बताओ वो कौन है जो तुम्हें मारने के लिए आया है। वो बोली अब तुम्हें कोई जरूरत नहीं उसके पीछे जाने की, क्योंकि वो खुद ही मेरी खूबसूरती को देखकर भाग गया। इस पर जिलियान ने उसे खुशफहम लड़की कहा और वो बोली कि उसकी स्वॉर्ड भी बिल्कुल तुम्हारे स्वॉर्ड की तरह थी, कहीं ऐसा तो नहीं कि उसे भी तुमने भेजा हो मुझे मारने के लिए। खैर जाने दो, ये बताओ कि तुम मुझे अकेला छोड़कर क्यों आ गए थे। एंड जिलियान बोला कि मैडम तुम्हें याद दिलाता चलो, मैं तुम्हें प्रोटेक्ट करने नहीं बल्कि तुम्हें मारने आया हूँ, और अगर तुम्हारी ये नॉनसेंस बातें खत्म हो गई हो तो मेहरबानी करके अपने रूम में जाओ और मुझे सोने दो। जबकि सुनैजी उसे चिमट ही गई, कहने लगी कि नहीं मैं तुम्हारे अलावा और किसी पर भरोसा नहीं कर सकती, तुम मुझे उस डेंजरस जगह क्यों भेज रहे हो। जिलियान फिर से उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगा और गुस्सा करते हुए बोला कि तुम मुझ पर कौन से ट्रिक्स यूज कर रही हो, बंद करो ये ड्रामा करना। वो बोली मेरी जान खतरे में है और तुम्हें लगता है कि मैं कोई ट्रिक्स यूज कर रही हूँ, तुम्हें मेरी चोट नजर नहीं आ रही क्या। उसकी चोट देखकर जिलियान ने उस पर गुस्सा करना बंद कर दिया, उसके लिए मेडिसिन लाता है और फिर खुद ही उसके हाथ पर लगाने लगा। साथ ही साथ उसे डांट रहा था कि तुम ड्रंक होकर अजीब अजीब सी हरकतें करती हो और देखो जरा खुद को चोट भी लगवा दी, तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें ड्रिंक कम करनी चाहिए। सुरेंसी बोली ओहो लोगों को मेरी परवाह भी है, लेकिन पता नहीं क्यों मुझे शो होने नहीं देते। वो बेचारा एक बार फिर से इसके चुंगल में आने से पहले पहले इसे कहता है कि आप फौरन से अपने रूम में जाओ, पर वो इतनी आसानी से इसका पीछा छोड़ने वाली कहाँ थी। कहने लगी कि ऐसा नहीं हो सकता कि मैं आज रात के लिए तुम्हारे बेड पर सो जाऊं और तुम चेयर पर। जब जिलियान ने उसे इसके लिए मना कर दिया ये कहकर कि नहीं लोग क्या समझेंगे, तो इस पर सुनैजी उसकी तरफ बढ़ते हुए कहने लगी कि क्या समझेंगे, यही समझेंगे ना कि राजकुमारी का अपने बॉडीगार्ड के साथ अफेयर चल रहा है। वैसे वो ये सब कुछ सिर्फ जिलियान को टीज करने के लिए कर रही थी क्योंकि वो इसकी हरकतों से काफी ज्यादा चिढ़ रहा था। इसी दौरान सुनैजी का पैर स्लिप हो गया, वो नीचे गिर जाती है और जिलियान उसके ऊपर गिर पड़ा। हमेशा की तरह एक बार फिर से उसकी तरफ अट्रैक्ट होने लगा और फौरन से उठकर बोला कि तुम मेरे बेड पर सो जाओ, लेकिन प्लीज कुछ तो अपने मैनर्स का यूज करो, ऐसे किसी को हरास करना अच्छी बात नहीं। सुनैंसी बोली, मैं तब तक नहीं सोऊंगी जब तक तुम मुझे गुड नाइट नहीं बोल देते। और बेचारे जिलियान को उसे जान छुड़ाने के लिए ये भी कहना पड़ा। अब वो तो मजे मजे से चली गई सोने के लिए, लेकिन हमारे जिलियान को उलझन में डाल गई। इस बार तो उसे इस बात का यकीन हो ही गया कि शायद मैं सुनैंसी की तरफ अट्रैक्ट हो रहा हूँ, इसीलिए अभी तक उसको नहीं मार सका। पता नहीं क्यों लोगों को वो जालिम क्यों लगती है, जबकि मुझे तो उसकी हरकतें बिल्कुल छोटे बच्चों वाली लगती है। उसकी तरफ अट्रैक्ट होने के बावजूद भी वो खुद को समझाने लगा कि मेरा राजकुमारी से कोई लेना देना नहीं और मैं अपने मिशन को कंप्लीट करके रहूंगा। तभी उसे सुनैंसी की हेल्प के लिए चिल्लाने की आवाज आई और वो फौरन से भागकर उसे देखने लगा, जबकि वो मैडम तो नींद में चिल्ला रही थी। जिलियान उस पर कंबल ओढ़ देता है और तभी उसे वो एंटीडोट नजर आया, जो कि कोई एंटीडोट नहीं बल्कि एक परफ्यूम था। सोचने लगा कि शायद यही वो एंटीडोट है। उसे टेस्ट करने लगा और उसका टेस्ट काफी ज्यादा खराब था। कहने लगा तो इस लड़की ने मुझसे झूठ बोला, इसकी हिम्मत कैसे हुई, मुझे तो इसे अभी ही मार देना चाहिए। स्वॉर्ड निकाल कर उसके करीब जाता है जहां सुनैंसी जिलियान का नाम ले रही थी और कहती है कि प्लीज मुझे बचाओ। ये सुनने के बाद जिलियान सोचने लगा कि मैं एक ऐसे इंसान को नहीं मार सकता जो मुझसे वीक हो। इसी के साथ हमारा ये एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. तो बढ़ते हैं इस सीरीज के फिफ्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि जिलियान वहीं बैठे बैठे सो गया था और जब सुनैंसी उठकर उसे ऐसे सोते हुए देखती है तो उसके फेस के साथ खेलने लगी। वो भी उठते हुए पूछने लगा कि तुम क्या कर रही थी, एक तो तुम्हारी बच्चों वाली हरकतें खत्म नहीं होती, इसलिए तो मुझे हर वक्त अलर्ट रहना पड़ता है। बातों ही बातों में सुनैंसी उसे पता लगाना चाहती थी कि आखिर वो कौन है जो मुझे मारना चाहता है, लेकिन जिलियान शायद उसे नहीं बताना चाहता। बात बदलते हुए कहने लगा कि तुमने मुझसे गद्दारी की, जो एंटीडोट तुमने अपने पास रखा हुआ था वो फेक है, क्या तुम मुझे बेवकूफ बनाना चाहती हो? सुनैंसी भी खुद को बचाने के लिए बहाना लगाते हुए कहने लगी कि अच्छा वो वो वाला तो फेक था, तुम्हें क्या लगता है कि मैं रियल वाला हमेशा अपने साथ लेकर फिरूंगी? इस पर जिलियान बोला कि अगर तुम मेरे हाथों मरना नहीं चाहती तो फौरन से लाश ढूंढकर यहाँ से वापस चली जाओ, वरना मैं तुम्हारी कोई गारंटी नहीं दे सकता। फिर सुनैंसी किसी फ्रेश डेड बॉडी को ढूंढने के लिए निकल पड़ती है और जिलियान उसे अकेले जाने नहीं देता, बिकॉज वो जानता था कि उसकी जान को खतरा है। रास्ते में जाते हुए इनको पता चला कि इस मोहल्ले में किसी लड़की की डेथ हो गई है, पर जिलियान ने कहा कि किसी के घर ऐसे जाना अच्छी बात नहीं, क्यों ना हम रात को कब्रिस्तान में उस मुर्दे के पास जाए और इस तरह तुम्हारा प्रोसेस भी शांति से पूरा हो जाएगा। सुनैंसी भी उसकी बात मान गई। फिर वहां से जाते हुए किसी औरत की रोने की आवाजें आ रही थी क्योंकि उसका हस्बैंड उसको बुरी तरह से मार रहा था। कोई भी उसको रोकने की हिम्मत नहीं कर पा रहा था, लेकिन सुनैंसी काफी ब्रेव बनकर आगे जाती है और उसके हस्बैंड को ये मार कुटाई करने से रोक दिया। बताने लगी कि तुम्हें शर्म नहीं आती, तुम्हारी बीवी तुम्हारे लिए सारा दिन लगी होती है, तुम्हारी खिदमत करती है और तुम उसका सिला ऐसे दे रहे हो।
जबकि वो बोला कि ये हमारा फैमिली मैटर है, तुम होती कौन हो मुझे रोकने वाली, मैं इसके साथ जैसे मर्जी सलूक करूं। सुनंजी पर भी हाथ उठाया, लेकिन जिलियान उसका हाथ पकड़ लेता है और अगर उसकी वाइफ बीच में ना आती तो शायद जिलियान उसको यहीं के यहीं खत्म कर देता। फिर सुनंजी उसकी वाइफ को भी समझाने लगी कि तुम्हें इस पर रिले करने की कोई जरूरत नहीं, इससे डाइवोर्स लेकर अपनी अच्छी सी जिंदगी गुजारो। वैसे तो हस्बैंड अपनी वाइफ को उसके साथ जाने के लिए नहीं दे रहा था, लेकिन अच्छी बात ये थी कि एंड टाइम पर वहाँ यो आ जाता है। उसने सबको क्लियर कर दिया कि जिस लड़की को तुम लोग आम लड़की समझ रहे हो वो इस पूरे सल्तनत की मलका है। ये सुनने के बाद तो वहाँ खड़े सभी लोगों का मुंह बंद हो गया और तो और उसने अपनी वाइफ को भी सुनंजी के साथ जाने के लिए दे दिया। इसके बाद सुनंजी उसे एक सेफ जगह पर ले आई और यहाँ सुकून की जिंदगी गुजारने के लिए कहा, लेकिन इससे पहले जिस लड़की की डेथ हुई थी उसके बारे में कुछ क्वेश्चंस किए। उस लड़की का घर तो पता नहीं लगा सके, लेकिन उसके बारे में कुछ हिंट्स जरूर मिल गए। फिर उसे काफी सारे पैसे दे दिए, जो देखकर जिलियान दिल ही दिल में सोचने लगा कि राजकुमारी जालिम तो कभी भी नहीं हो सकती। आफ्टर दैट दोनों डेड बॉडी को ढूंढने के लिए जाते हैं, लेकिन सुनंजी उसका हाथ पकड़ना चाहती थी, जिस पर जिलियान बोला कि मत भूलो मैं तुम्हें यहाँ मारने के लिए आया था। सुनंजी उसके सामने काफी चिल्डिश एक्ट करती है और इसी बात पर नाराज होकर वहाँ से जाने लगी। कहीं ना कहीं जिलियान भी उसको अपना हाथ पकड़ने से मना नहीं करना चाहता था। फिर उसके पीछे जाते हुए कहने लगा कि तुम मेरा हाथ पकड़ सकती हो, सिर्फ और सिर्फ इसलिए कह रहा हूँ कि तुम्हारी जान को खतरा है और अगर तुम्हें कुछ हो गया तो फिर मुझे एंटीडोट कहाँ से मिलेगा। रास्ते में इन दोनों का गुजरना एक बाजार से होता है, जहाँ सुनंजी स्काई लांटन खरीद लेती है क्योंकि डेड बॉडी के बारे में तो कुछ भी पता नहीं चल रहा था। फिर रात में इसको ब्लो अप करती है विश मांगने के लिए, जिस पर जिलियान कहने लगा कि ऐसा तो कहीं से भी नहीं लगता कि तुम यहाँ लाश ढूंढने के लिए आई हो। सुनंजी ने इस पर भी अच्छा खासा बहाना लगा दिया, जिस पर वो बोला कि तुम्हारे पास तो हर सवाल का जवाब होता है, हमेशा चपड़ चपड़ करके बोलती रहती हो। सोचने लगा कि हमेशा इसकी बचकानी हरकतों में साथ दिया ही है तो एक बार और सही। लालटेन को ब्लो अप करने के बाद उसके लिए दिल ही दिल में विश भी की कि अगर तुम वो जालिम राजकुमारी नहीं हो तो आई विश कि तुम्हें तुम्हारी सारी खुशियां मिल जाए। जब सुनंजी ने उससे पूछा कि तुमने क्या विश की तो इस पर जिलियान बोला मैंने विश की कि जल्द से जल्द मुझे तुम्हें मारने का मौका मिल जाए। वो बोली मौका तो अभी भी है तुम्हारे पास, तुम्हारे सामने ही खड़ी हूँ, अगर चाहो तो अभी भी मुझे मार सकते हो, लेकिन शर्त लगाकर कहती हूँ तुम ऐसा नहीं करोगे। जिलियान कहने लगा कि हाँ मैं तुम्हें नहीं मारना चाहता क्योंकि मुझे वो एंटीडोट चाहिए, जिस पर वो बोली कि अब प्रिटेंड करना बस भी कर दो, मान जाओ कि तुम मुझे पसंद करते हो। ऐसा लगता नहीं कि जिलियान ज्यादा देर तक अपनी फीलिंग्स को छुपा पाएगा जिस तरह से वो सुनंजी को प्रोटेक्ट कर रहा है। इसके बाद दोनों एक शराब खाने आते हैं जहां सुनंजी उसे जबरदस्ती ले आई थी, पर ये देखने के बाद कि वहाँ की लड़कियां तो जिलियान पर चिमट ही गई, उसे काफी ज्यादा गुस्सा आया। उन लोगों को यहाँ से भगा दिया यह कहकर कि तुम लोगों की हिम्मत कैसी हुई मेरे बॉयफ्रेंड को हाथ लगाने की। इस पर जिलियान उसे कुछ भी नहीं कहता क्योंकि वो जानता था इसकी तो आदत है हमेशा नॉनसेंस बोलते रहना। लेकिन वहाँ जू को देखने के बाद वो सुनंजी का हाथ पकड़कर फौरन से वहाँ से ले जाता है, बताया कि ये जगह तुम्हारे लिए सेफ नहीं। जिस पर सुनंजी कह रही थी कि पहले मान जाओ कि तुम मुझसे प्यार करते हो, अगर नहीं तो फिर तुम मेरी जान क्यों बचा रहे हो।
अब जिलियान भी उसे क्या ही कहता, कहने लगा कि जो मर्जी समझो, लेकिन फिलहाल चलो यहाँ से। इसी दौरान उन दोनों को वहाँ वोंग नजर आया जो कि यहाँ जू के साथ आया था और उसने इन दोनों को खबरदार कर दिया कि यहाँ से भाग जाओ, राजकुमारी की जान खतरे में है। यानी कि वो अपने दोस्त के साथ मिलकर राजकुमारी की जान बचाना चाहता है और मास्टर के सामने उसका सिपाही होने का झूठा दावा किया। वही जू भी पहुंच आया जो कि राजकुमारी को मारना चाहता था, लेकिन वोंग ने उसे संभाल लिया और इन दोनों को वहाँ से भागने के लिए कहा। भाग जाने के बाद भी इनका सामना एक बार फिर से जू से होता है और वोंग कहने लगा कि राजकुमारी हमने इसको पकड़ लिया जिस तरह के हमने प्लान किया था, अब आप फौरन से अपनी फौज को यहाँ पर बुला लाओ। जिलियान ने भी उसे जाने के लिए कहा और खुद वोंग के साथ मिलकर जू को संभालने लगा। उसे समझाया कि हमारा मास्टर क्रोन प्रिंस सिर्फ हमारा यूज करना चाहता है पावर लेने के लिए और जिस दिन उसे पावर मिल गई तो हम सबकी उसकी नजर में कोई वैल्यू नहीं। यानी कि वो दोनों पहले से ही जानते थे कि राजकुमारी जालिम नहीं है, लेकिन क्रोन प्रिंस उसे फंसाना चाह रहा है। जू उसकी बातों पर यकीन नहीं करता और वोंग जिलियान को सुनंजी के पीछे जाने के लिए कह रहा था, ये कहकर कि मैं जू को संभाल लूंगा लेकिन उसकी जान खतरे में है। दूसरी तरफ सुनंजी भागते हुए जा तो रही थी अपनी ट्रूफ को बुलाने के लिए, पर वो रास्ता खो चुकी थी और जिलियान की भी काफी ज्यादा फिक्र होती है क्योंकि वो उसे खोना नहीं चाहती। तभी उसे रास्ते में खड़ी छोटी सी बच्ची नजर आई जिसने हाथ में लालटेन पकड़ा हुआ था। बताया कि अगर तुम इस लालटेन को खरीद कर जो भी विश मांगोगी तो वो विश पूरी हो जाएगी। जिलियान भी उसे ढूंढने के लिए उसके पीछे आ रहा था। उसे भी काफी बुरे बुरे ख्यालात आते हैं कि कहीं उसे कुछ हो ही ना गया हो। सुनैंजी भी उस बच्ची की बात मानकर विश कर लेती है और उसके विश करने की ही देर थी कि जिलियान उसे ढूंढते ढूंढते यहाँ तक पहुँच आया। वो भी जिलियान को जिंदा सलामत देखकर काफी ज्यादा खुश हो गई और फौरन से भागकर उसे हक कर दिया। इस बार तो जिलियान ने भी अपना एटीट्यूड साइड पर रखकर उसे हक कर दिया। अपनी फीलिंग्स को लफ्जों में तो नहीं बता सका लेकिन उसे किस करने लगा। इस पर सुनैंजी भी समझ गई कि सिर्फ मैं ही नहीं बल्कि जिलियान भी मुझे प्यार करता है। उसने तो ये तक भी सोच लिया कि मैं हमेशा के लिए उसके पास यही रह जाऊंगी। इसके बाद सुनैंजी ने बताया कि मैंने वोंग की हेल्प करने के लिए ट्रूफ भेज दी थी क्योंकि यो भी ये बात जानता है कि मैं असली राजकुमारी नहीं, शायद मेरा यहाँ आना डेस्टिनेटेड था और वो भी सिर्फ अपने प्यार से मिलने के लिए। जिलियान ने बताया कि अभी भी तुम्हारे सर से खतरा टला नहीं, हम यहाँ से कहीं दूर चले जाएंगे और मैं वादा करता हूँ कि हमेशा तुम्हें प्रोटेक्ट करूंगा। उसका ये कहना सुनैंजी को भी काफी अच्छा लगा और इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. बढ़ते हैं इस सीरीज के सिक्स्थ एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हम देखते हैं कि सुनैंसी ने जिलियान को अपना बॉयफ्रेंड बना दिया, पर वो कहती है कि मैं लड़की हूँ ना और लड़कियों को इनिशिएटिव नहीं लेना चाहिए, इसलिए तुम मुझसे पूछो कि मैं तुम्हारी गर्लफ्रेंड बनना चाहती हूँ या नहीं। और जिलियान बोला कि ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड क्या होते हैं। सुनैंसी ने उसको समझाया कि गर्लफ्रेंड और बॉयफ्रेंड बन जाने का मतलब ये होता है कि हम दोनों ही अपना माइंड चेंज नहीं करेंगे।
अब ये जानने के बाद जिलियान भी उसे पूछने लगा कि क्या तुम हमेशा के लिए मेरी स्वीट हार्ट बनना चाहोगी। इस तरह दोनों एक दूसरे के गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड बन गए। बताया कि जैसे ही वोंग वापस आ जाएगा तो हम तीनों मिलकर यहाँ से बहुत दूर चले जाएंगे। दूसरी तरफ हमें जू को दिखाया गया जो कि काफी ज्यादा जख्मी हो गया था, पर क्राउन प्रिंस उसे कहता है कि तुम फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हारे लिए अच्छे से अच्छे डॉक्टर का बंदोबस्त कर लूंगा। लेकिन वोंग और जिलियान ने जिस तरह मुझे धोखा दिया है, इस बार तो वो मेरे हाथों से बचकर नहीं जाएंगे। नेक्स्ट सीन में ये दोनों एक होटल रूम में ठहर चुके थे, जहां सुनैन्सी जिलियान को चिढ़ाते हुए कह रही थी कि यहाँ तो एक ही बेड है, अब क्या तुम फर्श पर सोओगे? वैसे तुम मेरे साथ एक बेड पर भी लेट सकते हो। जिस पर जिलियान बोला, छी तुम्हें शर्म नहीं आती, हम दोनों अनमैरिड है, एक ही बेड पर कैसे लेटेंगे? अब वो इतना ज्यादा शर्मीला था तो सुनैन्सी को भी मजा आता है उसे चिढ़ाने में, पर जब उसने नोटिस किया तो कहने लगा कि तुम यही चाहती हो ना कि मैं तुम्हारे साथ बेड पर लेटूं, चलो फिर तुम्हारी ये ख्वाहिश भी पूरी कर दूं। तभी वहाँ सर्वेंट ने नॉक किया, जिसने अंदर आकर बताया कि हमारी डायनेस्टी में रिच फैमिलीज का एग्जीबिशन होने वाला है, अगर आप लोग भी चाहो तो इसको ज्वाइन कर सकते हो। इसके बाद हमें एग्जीबिशन का सीन दिखाया गया जहां काफी एक्सपेंसिव चीजों को सेल किया जा रहा था। एक ब्रेसलेट जिसके बारे में कहा जाता था कि ये आसमान से गिरा है, सुनैन्सी उसको देखकर समझ गई कि ये वही ब्रेसलेट है जो मुझे यहाँ लेकर आई। वो इसे खरीदने के लिए अपने दाम बताती है, लेकिन यहाँ की एल्डेस्ट प्रिंसेस ने तो जैसे उसके साथ जिद ही लगा ली। वो जितने दाम बोलती एल्डेस्ट प्रिंस उससे डबल बता देती और आखिरकार तो जिलियान ने भी उसको मना कर दिया कि इस ब्रेसलेट को जाने दो। इस तरह वो ब्रेसलेट एल्डेस्ट प्रिंसेस ने खरीद लिया, जिस पर सुनैन्सी को काफी ज्यादा दुख हुआ और ये बात जिलियान ने भी नोटिस की, जिस पर जिलियान ने उसे समझा दिया कि तुम फिक्र नहीं करो, मैं तुम्हारे लिए यही वाला ब्रेसलेट वापस ले आऊंगा, तुम भूल गई क्या मैं कौन हूँ। नेक्स्ट सीन में जिलियान सोच रहा था कि कहीं एल्डेस्ट प्रिंस ने मुझे पहचान तो नहीं लिया। ऐसा लगता है कि जिलियान भी कुछ बड़ा छुपा रहा है जिसके बारे में सुनैन्सी भी नहीं जानती, पर उसने ठान ली थी कि मैं अपनी गर्लफ्रेंड के लिए वो ब्रेसलेट वापस लेकर आऊंगा। सुनैन्सी को भी सोने के लिए कहता है, बताया कि मैं इधर ही तुम्हारे पास हूँ। फिर जैसे ही सुनैन्सी सो गई, जिलियान वो ब्रेसलेट वापस लेने के लिए एल्डेस्ट प्रिंसेस के मेंशन में जाता है। काफी ढूंढने के बाद उसे वो ब्रेसलेट मिल ही गया। दूसरी तरफ सुनैन्सी को जाग आती है और उसने देखा कि जिलियान वहां से गायब था, पर उसे लगा कि शायद नीचे वॉक करने गया हो। बात लेने के लिए जाने ही वाली थी कि तभी उसे बाहर शोर सुनाई दिया, जो कि सभी चोर को ढूंढ रहे थे। वो चोर भी कोई और नहीं बल्कि जिलियान ही था। फिलहाल तो उसे इसको छुपा लेना ही बेहतर लगा। उसे अपने साथ बाथ टब में छुपा लिया और बाहर आवाज लगाई कि मैं बात ले रही हूँ, फिलहाल सिर्फ एल्डेस्ट प्रिंसेस ही अंदर आ सकती है। फिर वो चोर को ढूंढने के लिए अंदर आई और तभी उसकी नजर सुनंजी के टोकन पर पड़ी, जिससे पता चलता है कि वो एक डायनेस्टी की राजकुमारी है। उसने सुनंजी को तो पता लगने नहीं दिया, पर वो दिल ही दिल में ये बात जान गई कि ये असली राजकुमारी नहीं। उसके जाने के बाद जिलियान बाहर आता है और सुनंजी को ऐसे देखकर तो कुछ देर के लिए शॉक्ड ही हो गया। आफ्टर that उसे वो ब्रेसलेट दिया, बताया कि मैंने तुमसे वादा किया था ना कि तुम्हें जो चीज भी पसंद होगी मैं वो हर चीज तुम्हारे लिए लेकर आऊंगा।
इस पर सुनैन्सी ने तो उसे पहले अच्छा खासा डांटा कि ये गलत बात है और तुम्हें अपनी जान को रिस्क में नहीं डालना चाहिए। और वो बोला कि तुम्हें क्या लगा, वो एक अच्छी औरत है, मैंने तो बस उसके साथ उसी तरह का ही खेल खेला। खैर अब जो होना था वो तो हो चुका। इसके रिटर्न में सुनंजिंग भी उसको किस करती है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया कि वोंग को क्रोन प्रिंस के सिपाहियों ने पकड़ लिया था, पर इतनी आसान मौत भी नहीं देना चाहते। तो इधर जिलियान को भी वोंग की काफी ज्यादा फिक्र होती है कि वो अभी तक नहीं आया तो फिर आखिर कहाँ चला गया होगा। सुरेंजी उसको समझा रही थी कि वोंग ठीक होगा, पर तभी उन्हें एक लेटर रिसीव हुआ जिसमें लिखा हुआ था कि वोंग को क्रोन प्रिंस के सिपाहियों ने पकड़ लिया, उसकी जान को बचा लो वरना वो लोग जल्दी ही उसको मार देंगे। अब चाहे ये एक ट्रैप लेटर ही क्यों ना हो, पर जिलियान किसी भी हाल में वोंग को मरने नहीं देना चाहता। फिर वो सुनंजी को यहाँ वेट करने के लिए कह रहा था, बताया कि मैं जल्दी ही वोंग को लेकर तुम्हारे पास वापस आ जाऊंगा, लेकिन वो जिद करने लगी कि मैं किसी भी हाल में तुम्हें अकेले जाने नहीं दूंगी, मैं भी तुम्हारे साथ जाऊंगी। उसके इतना जिद करने पर जिलियान भी उसको अपने साथ ले गया, उसे संभल कर जाने के लिए कहा और ये वो सीक्रेट रास्ता है जिसके बारे में सिर्फ जिलियान ही जानता था। साथ ही उसने कुछ सिपाही भी हायर कर लिए थे जो वोंग को यहाँ से ले जाने में उसकी हेल्प कर सके। दूसरी तरफ जू ने क्रोन प्रिंस को बताया कि वो लोग यहाँ आ चुके, यानी कि ये सारा का सारा उनका प्लान था सिर्फ जिलियान को यहाँ लाने का। ये दोनों भी वोंग के पास पहुंच आए, जहाँ वो कह रहा था कि मैं तो वैसे भी ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह पाऊंगा, तुम दोनों को मेरे लिए अपनी जान खतरे में नहीं डालनी चाहिए। जिस पर जिलियान बोला कि हम दोनों ने एक दूसरे से वादा किया था ना कि हम कभी भी एक दूसरे को अकेला नहीं छोड़ेंगे, तो तुमने कैसे सोच लिया कि मैं यहाँ तुम्हें अकेला छोड़कर चला जाऊंगा। आफ्टर दैट वो वोंग को लेकर बाहर जाने ही वाला था कि वहाँ जू आया, कहने लगा अगर मैं चाहता तो तुम्हें उसे होटल में ही मार देता, लेकिन मास्टर ने कहा कि तुम इस महल के सिपाही हो तो तुम्हें मौत भी यही दी जाए। ये कहते साथ ही दोनों के बीच में जबरदस्ती फाइट शुरू हो गई और जू जानता था कि जिलियान को इतनी परवाह अपनी जान की नहीं जितनी की वोंग की है, इसलिए उसने जिलियान को तड़पाने के लिए सबसे पहले वोंग को मार दिया। ये देखने के बाद तो इसने जरा भी नहीं सोचा और फौरन से अपनी स्वॉर्ड उठाकर जू के जिस्म में आर पार कर दी। लेकिन वोंग की हालत काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी, वो खुद भी जान गया कि मैं अब नहीं बच पाऊंगा। कहने लगा मेरी फिक्र करना छोड़ दो और तुम दोनों ही यहाँ से भाग जाओ, वैसे भी मैं अब ज्यादा देर तक जिंदा नहीं रह पाऊंगा। मेरे लिए तो ये भी ऑनर की बात है कि जिंदगी में मुझे तुम जैसा अच्छा दोस्त मिला। जिलियान उसे अपनी ये फजूल बकवास बंद करने के लिए कहता है, पर वोंग ठीक ही कह रहा था क्योंकि ये कहने के बाद उसकी जान चली गई। दूसरी तरफ क्राउन प्रिंस को भी पता चल गया कि जू मारा गया और इस पर तो उसे काफी ज्यादा गुस्सा आया, पर उसके पहुंचने तक जिलियान वोंग को अपने बैग पर उठाकर वहां से ले आया। जाते जाते सुनंजिंग का राजकुमारी वाला टोकन वही गिर गया जो कि यकीनन उसके लिए आगे बड़ा खतरा बनने वाला है। इसके बाद अगली सुबह का सीन दिखाया गया जहां ये दोनों वोंग की लाश को लेकर उसे दफनाने के लिए लेकर जा रहे थे और साथ ही साथ उसके साथ गुजारे हुए लम्हों को याद करते हैं। जिलियान दिल ही दिल में खुद से कह रहा था कि बहुत से लोग इस ताकत की जंग में मारे गए, लेकिन अब मैं खुद से वादा करता हूँ कि मुझसे जुड़ा हुआ कोई भी इंसान अपनी जान की बाजी नहीं हारेगा। वोंग को दफना देने के बाद जिलियान ने अपनी एक सच्चाई बताई और वो ये कि मैं फॉर्मर डायनेस्टी का क्राउन प्रिंस हूँ। वो ये बात जान चुका था कि क्राउन प्रिंस यूको और राजकुमारी सुनंजी किस तरह पावर के लिए लोगों को मार रही थी।
इसीलिए उसने सिपाही बनने का नाटक किया ताकि वो इन सब का दिल जीत ले और फिर इनको मारकर ये खून खराबा रोक सके। यही वो बात है जो कि जिलियान ने अब तक छुपा कर रखी, पर सुनंजी को इस बात से कोई भी फर्क नहीं पड़ता क्योंकि वो उसके साथ एक नई जिंदगी शुरू करना चाहती है। फ्यूचर से लाई हुई सभी चीजें वो यहाँ पर दफना देती है क्योंकि उसने सोच लिया कि मैं अब कभी भी वापस नहीं जाऊंगी। जिलियान वोंग के जाने से काफी ज्यादा उदास होता है, कहने लगा कि तुम वहाँ पीछे जाकर मेरा इंतजार करो, मैं कुछ देर के लिए वोंग से बात करना चाहता हूँ। और तभी हमें दिखाया गया कि सुनंजी की बॉडी में असली राजकुमारी की रूह वापस आने लगी है। इधर क्राउन प्रिंस को राजकुमारी का टोकन मिला और वो जान गया कि वो भी यहाँ आई थी, अब तो वो उसको भी नहीं छोड़ने वाला। आफ्टर दैट राजकुमारी से बदला लेने के लिए वो अपने सिपाही के साथ मिलकर साजिश रचाने लगा। अगले ही सीन में हमें दिखाया गया कि बैंगमीन वे को यहाँ पर बुलाया गया जो कि क्राउन प्रिंस का दोस्त है। उस बेचारे को तो पता भी नहीं था कि उसके साथ यहाँ क्या होने वाला है, जबकि क्राउन प्रिंस ने उसके गले पर तलवार रखवा दी। बताया कि राजकुमारी से बदला लेने के लिए मेरे पास सिर्फ एक ही रास्ता बचा है जिसके लिए तुम्हें हर हाल में मरना होगा। वो बोला मेरे डायनेस्टी के लोग तुम्हें नहीं छोड़ेंगे अगर तुमने मुझे जरा भी नुकसान पहुंचाया तो। लेकिन क्राउन प्रिंस ने इस बात की जरा भी परवाह नहीं की और उसे मार देता है। इसी के साथ हमारा ये वाला एपिसोड भी खत्म हुआ। Hello friends, welcome back to my channel. बढ़ते हैं इस सीरीज के लास्ट एपिसोड की तरफ। एपिसोड के स्टार्ट में हमें दिखाया गया कि बेमगिन वे को कत्ल कर देने के बाद क्राउन प्रिंस ने ऑर्डर कर दिया कि इसे चोरी छुपे सुनंजी के मेंशन में पहुंचा दिया जाए। तो इस तरह वो सुनंजी को फंसाना चाहता था और इसके बाद वो एल्डेस्ट प्रिंसेस से मिलने के लिए जाता है जो कि उसकी बड़ी सिस्टर थी। बताया कि बेमगिन वे की डेड बॉडी हमें उसके मेंशन के बाहर से मिली है, तो इसका मतलब तो यही हुआ ना कि उसे कत्ल सुनंजी ने करवाया। एल्डेस्ट प्रिंसेस इतनी आसानी से तो उसकी बातों में आने वाली नहीं थी, लेकिन सच्चाई का पता लगाने के लिए सुनंजी को यहाँ जिंदा लाने के लिए कहा। नेक्स्ट सीन में क्राउन प्रिंस पहुंच जाता है महल पर चापा मारने के लिए, पर यहाँ सुनंजी तो मौजूद नहीं थी। इस पर उसने हर तरफ ये खबर फैला देने के लिए कहा, बताया कि जो भी उसे जिंदा ढूंढ कर लाएगा उसे बड़ा इनाम दिया जाएगा। दूसरी तरफ जिलियान और सुनंजी जो कि यहाँ से बहुत दूर जाना चाहते थे और इसीलिए कुछ जरूरत का सामान खरीदते हैं। तभी उन दोनों की नजर दीवार पर लगे हुए नोट पर पड़ी कि जो भी लॉर्ड सुनंजी को जिंदा पकड़ कर लाएगा उसे बड़ा इनाम दिया जाएगा। ये देखने के बाद तो दोनों ही वहाँ से भाग गए। सिलियान कहने लगा कि हम कुछ दिनों के लिए बाहर के आ गए, क्राउन प्रिंस ने तुम्हारे नाम पर कितना बड़ा जुर्म कर दिया, अब अगर हम यहाँ से दूर चले भी जाए तो हमेशा तुम्हारी जान को खतरा रहेगा, क्यों ना हम वापस जाकर पहले इस इशू को सोल्व करें। सुनैन्सी का तो वापस जाने का कोई इरादा नहीं, पर जिलियान अच्छे से जानता था कि बाद में ये कितना बड़ा मसला बन जाएगा। उसके कहने पर सुनैन्सी को भी साथ जाना पड़ा। फिर दोनों चुपके छुपाते हुए महल आते हैं। जिलियान ने लड़कियों वाली ड्रेसिंग कर रही थी ताकि वो पहचाना ना जाए और ये देखकर सुनैन्सी को उस पर काफी हंसी आ रही थी। खैर इसके बाद वो बेमगिन वे की लाश को चेक करता है और उसे पता चला कि ये तो वाकई ही मर चुका है और उसका इल्जाम भी सुनैन्सी के सर पर था। अब बड़ा मसला यह है कि वो सच्चाई का सबूत कैसे देंगे।
जिलियान सब कुछ बहुत अच्छे से समझ गया था कि क्रोन प्रिंस ने सुनंजी की पोस्ट छीनने के लिए ये सब कुछ किया। उससे पूछने लगा कि उस रात तुमसे गलती से वहाँ पर कुछ रह तो नहीं गया था, जिस पर सुनंजी ने बताया कि हाँ मेरा टोकन तो वही गिर गया था। इसके बाद जिलियान उसे क्रोन प्रिंस के मेंशन लेकर जाने लगा था, जिसके लिए सुनंजी को तो काफी डर लगता है, पर वो कहने लगा जब मैं तुम्हारे साथ हूँ तो तुम्हें डरने की क्या जरूरत। इसके बाद दोनों चुपके छुपाते हुए महल जाते हैं उसी सीक्रेट रास्ते से जिसके बारे में सिर्फ जिलियान ही जानता था। किसी न किसी तरह करके वो दोनों क्रोन प्रिंस के कमरे में पहुंच जाए, जहां जिलियान का तो दिल किया कि इसे अभी के अभी यहाँ खत्म कर दूं, लेकिन फिलहाल उसके लिए सुनंजी को बेगुनाह साबित करना कहीं ज्यादा जरूरी है। सबूत ढूंढने के लिए दोनों वहाँ से बाहर आए, जहाँ इन्होंने एक गार्ड को पकड़ लिया और ये वही गार्ड था जिसने बैंगबी इनवे को मारा था। नेक्स्ट सीन में जिलियान बता रहा था कि हम एल्डेस्ट प्रिंसेस के पास जाकर तुम्हारी बेगुनाही के बारे में बताएंगे और अब तो हमारे पास सबूत भी मौजूद है। जबकि सुनंजी को लगता है कि शायद वो हमारी बात पर यकीन ना करे, आखिर क्रोन प्रिंस उसका छोटा भाई ठहरा। नेक्स्ट सीन में ये दोनों एल्डेस्ट प्रिंसेस के महल जाते हैं, जहां अचानक से उसकी नजर इन दोनों पर पड़ी और साथ ही कहने लगी तो आखिरकार तुम पकड़ी गई। सुनैन्सी उसको काफी फ्रेंडली वे में बताने लगी कि बेमकिन वे को मारने में मेरा कोई भी हाथ नहीं, भला मैं उसे क्यों मारना चाहूंगी। ये सब कुछ तो सिर्फ प्रिंस यूको ने मुझे फंसाने के लिए किया, अगर आपको यकीन नहीं आता तो मेरे पास सबूत भी है। जिलियान उस गार्ड को लेकर अंदर इंटर हुआ, जहां उस गार्ड ने सारी की सारी सच्चाई बता दी कि मुझे क्रोन प्रिंस के कहने पर उसे मारना पड़ा। मजीद जिलियान ने बताया कि ये सब कुछ सिर्फ क्रोन प्रिंस ने पावर हासिल करने के लिए किया और इस तरह के और कई वॉरियर्स हैं जो उसके लिए काम करते हैं। मैं ये सब कुछ सिर्फ इसलिए जानता हूँ क्योंकि मैं भी उन्हीं वॉरियर्स में से एक था। एल्डेस्ट प्रिंसेस टोंट मारते हुए कहने लगी तो फॉर्मर डायनेस्टी के क्रोन प्रिंस ने हमारे लिए काम किया, ये तो कितने ऑनर की बात है। सुनैन्सी फौरन से उसे जिलियान को छोड़ने के लिए रिक्वेस्ट करने लगी, बताया कि हम दोनों ही अपनी पोजीशन छोड़ने के लिए तैयार है और कहीं दूर चले जाएंगे। एल्डेस्ट प्रिंसेस ने दोनों को जाने के लिए तो दे दिया, पर बताया कि फिर कभी भी यहाँ पर नजर मत आओ क्योंकि अब तुम दोनों सबके लिए मर चुके हो। इसके बाद दोनों ही बाकी सब की तरह ऑर्डिनरी बन गए, जो इन्हें काफी अच्छा लग रहा था क्योंकि कम से कम अब सुकून की जिंदगी तो गुजार सकेंगे। आज पहली दफा जिलियान भी उसको बेशर्मों की तरह किस करने लगा, जिस पर सुनंजी बोली कि तुम इतने बोल्ड कब से हो गए, और वो कहने लगा कि सब कुछ तुम्ही से तो सीखा है, तुम्हें अच्छा नहीं लग रहा क्या। ये सारी बातें अभी चल ही रही थी कि एक बार फिर से सुनंजी की बॉडी में राजकुमारी की रूह आ जाती है और इस बार तो जिलियान को देखकर उसे फॉर्मर डायनेस्टी का प्रिंस कह दिया। जिलियान को उसका ये बिहेवियर देखकर कुछ न कुछ शक तो हो ही गया कि ये सुनंजी नहीं बोल सकती। थोड़ी देर बाद वो ठीक हो जाती है और यहाँ से कहीं दूर जाने से पहले पहले वो अपने गुलामों को कुछ गिफ्ट देकर उन्हें आजाद करना चाहती थी। नेक्स्ट सीन में प्रिंस यू को एल्डेस्ट प्रिंसेस के लिए सूप लेकर आया था, बताया कि मैंने स्पेशली तुम्हारे लिए बनवाया है।
अब इतनी बेवकूफ़ तो वो भी नहीं कि डायरेक्टली ही इसे पी जाती, पहले अपनी मेड को इसे चेक करने के लिए कहा। चेक करने के बाद पता चला कि इसमें जहर है और प्रिंस यूको ने फ़ौरन से घुटने टेक दिए, कहने लगा कि मुझे इस बारे में कुछ नहीं पता, मैं तो जानता तक नहीं। ये ज़रूरी सिपाही ने किया होगा जिसे राजकुमारी सुनंजी ने यहाँ भेजा है। एल्डेस्ट प्रिंसेस बोली तो तुम अब भी मुझसे झूठ ही बोलोगे? और वो गार्ड जिसने बेमकी इनवे को कत्ल किया था उसको सामने ले आई। सच्चाई सामने आ जाने के बाद यूको उसे इमोशनली ब्लैकमेल करने लगा कि मैं तुम्हारा छोटा भाई हूँ, लेकिन तुमने हमेशा मुझे फूल की तरह ट्रीट किया और वो राजकुमारी सुनंजी उसे हमेशा बढ़ावा दिया, बाहर के लोग मुझ पर हंसते हैं। लेकिन जैसा भी था एल्डेस्ट प्रिंसेस ने उसका ओहदा वापस ले लिया क्योंकि उसने जुर्म तो किया ही है। प्रिंस क्रॉन की पोस्ट छीन जाना तो उसके लिए काफी बड़ा सदमा था और इसके बाद वो ऐसी रिएक्ट कर रहा था जैसे दुनिया में कुछ भी नहीं बचा। ज्यादा दुख की बात यह होती है कि वो जू की मौत का बदला नहीं ले सका जो कि उसके लिए काफी खास सिपाही था। नेक्स्ट सीन में सुनैन्सी अपने गुलामों से मिलने के लिए आती है, उनको कुछ अच्छे से गिफ्ट दिए और बताया कि तुम लोगों की अपनी लाइफ है, इसे जैसे मर्जी गुजारना चाहो। नेक्स्ट सीन में एल्डेस्ट प्रिंसेस को दिखाया गया जिसे यूको के बारे में रिपोर्ट मिली कि वो अपने होशो हवास खो चुके हैं और खुद को नुकसान पहुंचने पर तुल गए, लेकिन वो बहुत अच्छे से जानती थी कि उसे डील कैसे करना है, आखिर वो उसका छोटा भाई था। दूसरी तरफ सुनैन्सी ने जिलियान के लिए डिश बनाई थी जिसे वो टेस्ट करने के लिए कह रही थी। जिलियान को पहले तो टेस्ट करने से डर लग रहा था, लेकिन टेस्ट करने के बाद बोला वाह यमी, तुम तो वैसे ही कह रही थी कि तुम्हें कुकिंग करनी नहीं आती। पर जब सुनैन्सी ने खुद टेस्ट किया तभी उसे पता चला कि कितना बुरा बना है। कहने लगी तुमने मुझे बेवकूफ बनाया। खैर आज जिलियान काफी अजीब सा बिहेव कर रहा था, दिल ही दिल में सोचता है कि मैं पहले ही वोंग को खो चुका हूँ, अब तुम्हारी रूह को यहाँ पर हमेशा के लिए भटकने नहीं दे सकता। फिर उस लम्हों के बारे में सोचता है जो उसने सुनैन्सी के साथ गुजारे थे और ऐसा लगता है कि ये दोनों की आखिरी मुलाकात है, इसके बाद कभी भी नहीं मिल सकेंगे। आखिर सुनैन्सी इस दुनिया की नहीं है, उसे अपने एरा में तो वापस जाना ही था और शायद वो दिन करीब आ गया है। नेक्स्ट सीन में हमें दिखाया गया कि यूको के सिपाहियों ने इन दोनों को चारों तरफ से घेर लिया था, जिस पर जिलियान ने इसको वो ब्रेसलेट देते हुए कहा कि जैसा जैसा मैं तुम्हें करने के लिए कहता हूँ वैसा ही करो। जिस पर सुनैन्सी बोली कि तुम ये ब्रेसलेट वहाँ से निकाल कर क्यों ले आए थे, क्या तुम चाहते हो कि मैं यहाँ से हमेशा के लिए चली जाऊँ और फिर तुमसे कभी भी ना मिल पाऊँ? जिलियान ने बताया कि तुम हमेशा के लिए यहाँ पर नहीं रह सकती हो, क्या तुमने अपनी बॉडी में चेंज महसूस नहीं किया? वो राजकुमारी की रूह है जो तुम्हारी बॉडी में वापस आ रही है। इधर यूको को एल्डेस्ट प्रिंसेस ने उसका ओहदा वापस दे दिया था, बताया कि तुम जाकर अपना बदला ले लो और वो जू को दफनाने से पहले पहले राजकुमारी सुनैन्सी और जिलियान की जान लेना चाहता है। इसी दौरान राजकुमारी की रूह वापस आ गई और जिलियान को देखते ही उसके पेट में तलवार मार दिया। ये देखकर यूको तो काफी ज्यादा खुश हो जाता है और सुनैन्सी को समझ नहीं आती कि आखिर ये उसने कैसे कर दिया। जिलियान से माफी मांगती रही कि मैंने कुछ भी नहीं किया, प्लीज तुम मुझे छोड़कर मत जाओ। जबकि जिलियान को अच्छे से पता था कि ये सब कुछ राजकुमारी ने किया। साथ ही वहाँ काफी तेज तूफान शुरू हो गया जिसकी वजह से बाकी सभी ने यहाँ पर अकेला छोड़कर वहाँ से भाग गए। जिलियान की हालत भी काफी ज्यादा खराब हो चुकी थी और सुनैन्सी रो रो कर उसे उठने के लिए कहती है।
जिस पर वो बोला कि मुझे मरने का कोई दुख नहीं, तुमने मुझे जीना सिखाया, प्यार करना सिखाया, यही मेरे लिए काफ़ी था। अब इस ब्रेसलेट को पहनकर अपनी दुनिया में वापस चली जाओ और मुझे हमेशा हमेशा के लिए भूल जाओ। ये कहने के बाद जिलियान की मौत हो जाती है और सुनंजी वही उसके पास बैठकर रोती रही। तभी हमें दिखाया गया कि सुनंजी ने जो जो टाइम यहाँ पर गुजारा वो सारा ही टाइम रिवर्स चला जाता है और वो नींद से जागती है तो उसे पता चला कि जो कुछ भी उसने देखा वो सारा का सारा एक ख्वाब था। पर वो सोचती है कि अगर ये सब एक ख्वाब था तो मुझे इतना रियल जैसे क्यों लगा और वो लड़का मैं उसे बुला क्यों नहीं पा रही। खैर तभी उसने टाइम देखा कि वो जॉब के लिए लेट हो रही है और फिर भागते हुए घर से निकल आई। रास्ते में जाते हुए उसकी टकरार एक फोटोग्राफर लड़के से होती है जो कि कोई और नहीं बल्कि जिलियान था। दोनों ही एक दूसरे को देखकर काफी ज्यादा खुश हो गए जैसे वो एक दूसरे के लिए ही बने हो। और इसी के साथ हमारी ये सीरीज भी एंड हुई।